तो दोस्तों, एक तरफ तो भारतीय रेलवे काफ़ी अफोर्डेबल दुनिया में सर्विस प्रोवाइड कराती है, लेकिन दूसरी तरफ आप देख लो खाने पीने के मामले में यहाँ पर तो बहुत बड़ा गफला ही होता जा रहा है। अब रिसेंटली खबर निकल कर आ रही है कि IRCTC के कॉन्ट्रैक्टर को तो 1 लाख रुपए का फाइन लगा दिया है रेलवे ने। दरअसल हो ऐसा रहा था कि 15 रुपए की बॉटल को 20 रुपए में बेचा जा रहा था ओवर प्राइस। और ये मामला तब सामने आया जब यहाँ पर एक passenger Shivam Bhatt ji Chandigarh to Shahjahanpur travel कर रहे थे और उस समय उन्होंने ये नोटिस किया। फाइनली एक्शन के तौर पे आईआरसीटी ने इस कॉन्ट्रैक्टर जिसका नाम है चंद्रमौली मिश्रा, इस पर फाइनली फाइन जड़ दिया है। सून जैसे ये कंप्लेन दर्ज होती है, दिनेश के मैनेजर रवि कुमार को अरेस्ट कर लिया गया इन लखनऊ अंडर सेक्शन 144(1। अब देख लो ये पानी तक ही सीमित नहीं है, खाने पीने के मामले में भी ऐसे ही हो रहा है। यहाँ पर रिसेंटली, अब भी रिसेंटली की बात है, राजधानी जो कि भारत की काफ़ी प्रीमियम ट्रेन है, passenger ने ऑमलेट में कॉकरोच पाया। यहाँ पर आप साफ-साफ देख सकते हो उनके ट्वीट में कि उन्होंने कैसे बताया कि 16 दिसंबर को जब वो दिल्ली से ट्रैवल कर रहे थे, एक्स्ट्रा ऑमलेट उन्होंने अपने बेबी के लिए ऑर्डर किया और देखा कि कॉकरोच उसमें था। तो सोचिए ढाई साल के डॉटर को अगर कुछ हो जाता तो इसके ऊपर कौन रिस्पॉन्सिबल होता। और उन्होंने टैग किया पीएमओ इंडिया, पीयूष गोयल और रेल मिनिस्टर को। हालांकि रेलवे भी एक्शन ले रही है, लेकिन जिस तेजी से ये सब एक्शंस लेने चाहिए, स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस, इन पर सैंक्शंस इंपोज करना चाहिए, उस तरह से काम यहाँ पर बिल्कुल नहीं हो रहा है। वैसे आपको जानकर हैरानी होगी कि 5000 से ज़्यादा फूड रिलेटेड कंप्लेंट्स दर्ज हो चुकी है केवल और केवल 7 मंथ्स के भीतर ही, from April to October this year. हालांकि रेलवे का इस पर कहना है कि वो good quality food, hygienic food देने पर भरोसा रखते हैं, लेकिन इन पर अब कड़े एक्शंस भी लिए जाएंगे ऐसे पाए गए तो। एक नया प्रोग्राम भी रेलवे ने साथ में इंट्रोड्यूस किया है, ऑप्शनल केटरिंग सर्विस, जहां हमारी जो प्रीमियम ट्रेन है, राजधानी, शताब्दी, दुरंतो, गतिमान, फिर तेजस, वंदे भारत, यहाँ पर बेसिकली passenger ऑप्ट आउट कर सकते हैं कि नहीं हमें ये केटरिंग फैसिलिटी नहीं चाहिए, और बुकिंग के टाइम पर ही उनकी जो कॉस्ट है टिकट की वो भी कम हो जाएगी, उसमें से ये हटा दिया जाएगा। सो ओवरऑल अब ये जो बढ़ते केसेस है खाने पीने के मामले में, इसे कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, इसके बारे में आपकी क्या राय है, डेफिनेटली कमेंट्स में बताइएगा।